हाय एवरीवन, आज हम गेहूं के आटे से बनी बहुत ही टेस्टी मज़ेदार हल्का फुल्का नाश्ते की रेसिपी लेके आए जो 2 मिनट में बना के रेडी कर सकते हो। बच्चों को टिफिन में दे सकते हो, सुबह शाम के नाश्ते में बना सकते हो। बच्चों से लेकर बड़ों तक सब मांग मांग कर खाएंगे। बहुत ही आसान और हेल्दी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब चलिए देर किस बात की, नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल ले लिया है, 1 कप गेहूं का आटा ले लेंगे। इस नाश्ता को गेहूं के आटे से बनाएंगे। एक बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी हरा धनिया, 2 हरी मिर्च बारीक काट लिया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बेटर रेडी करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, कोई लम्स ना रहे। आप चाहे तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हो, आपकी मनपसंद सब्जी भी डाल सकते हो, क्योंकि मैं बहुत ही सिंपल तरीका से बना रही हूँ। मिक्स कर लिया है। अब हम मसाले मिलाएंगे। स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी पाउडर कलर के लिए, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च है, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च है, इसके बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ी सी जीरा पाउडर, थोड़ी सी चाट मसाला, चाट मसाला से चटपटी बनेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। बहुत ही कम मसाले में बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनते हैं। अभी गाढ़ी लग रही है, आधा कप पानी और डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। कि इसी तरह से पतला बेटर चाहिए हमें। इसको रेस्ट पे रखने की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत ही बना के खा सकते हो। 2 मिनट में नाश्ता बन के रेडी हो जाते हैं। गैस पे पैन चढ़ा दिया है, गैस ऑन कर दिया है। 1 चम्मच ऑयल हम इस तरह से फैला लेंगे। बेटर को दोबारा से मिक्स कर लेंगे और 2 चम्मच भर के डाल देंगे। इसको हम फैला लेंगे, पतला फैलाना है। बहुत ही आसान रेसिपी है। अब इसको 3 मिनट कवर करके पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम करके 3 मिनट बाद चेक करेंगे। देखिए ड्राई हो गई है। 1 चम्मच ऑयल इस तरह से फैला लेंगे, फिर पलटेंगे, इस तरह से पलटेंगे। देखिए बड़ी आराम से पलट गई है। अब हम कवर नहीं करेंगे, इसी तरह से खोल के पका लेंगे। गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा देंगे, फिर से पलट लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया कलर आ गई है। बनाना जितना आसान है खाने में उतना ही टेस्टी है। 2 मिनट में नाश्ता को बना के रेडी कर सकते हो। बच्चों को टिफिन में दीजिए, बच्चे बड़े शौक से खाएंगे और नाश्ता ख़त्म करके ही आएंगे। बहुत ही पुरानी रेसिपी है, दादी नानी बनाया करती थी। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है। इसको देखने के बाद कहोगे पहले क्यों नहीं बताया, इतना आसान नाश्ते की रेसिपी है। रेसिपी को देखने के बाद जानबूझकर सुबह सुबह रोटी सब्जी बनाना छोड़ देंगे। देखिए नाश्ता हमारी सिक गई है, कलर भी बढ़िया आ गई है। अब हम निकाल लेंगे। मैं पास से दिखा रही, इसी तरह से सभी को रेडी करके ले लेंगे। देखिए नाश्ता हमारी रेडी है, कितनी बढ़िया बनी है। देखिए कितनी सॉफ्ट है। देखिए इस तरह से बना के सॉस के साथ खाइए, खाली खा सकते हो, हरी चटनी के साथ खा सकते हो। बहुत ही मज़ेदार है, हल्का फुल्का नाश्ता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपकी नाश्ता की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नहीं हो इसी तरह की आसान और नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को तो ज़रूर दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अब चलिए अगली वीडियो पे मिलते हैं। बाय।